नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। आज की वीडियो में जैसा कि आप थंबनेल में देख के समझ गए होंगे कि हम ट्रैक मेंटेनेंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ट्रैक मेंटेनेंस क्या होता है, उसकी ज़रूरत क्यों होती है, ट्रैक मेंटेनेंस के क्लासिफिकेशंस कौन से होते हैं, maintenance of track components, okay, rail inspection, maintenance of drainage and maintenance and boxing of ballast. तो इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी लोग मेरे चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप इसको सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ ये जो बेल आइकन है इसको आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप इन सब का बेनिफिट ले सकें। Maintenance of track, ये आपने कई बार रेलवे स्टेशन के आसपास ऑरेंज कलर के कपड़े पहने वर्करों को वहाँ पे देखा होगा। तो ये इनका काम क्या होता है, जो ट्रैक को मेंटेन करने का हमारा काम होता है इसमें, ठीक है। इनको गैंग बोला जाता है, गैंगमेट और गैंगर भी बोला जाता है, ठीक है। ये इंस्पेक्शन करते हैं, कोई भी नट जो आप ये देख सकें फिश प्लेट है लूज हो या फिर इसमें ऑयलिंग की ज़रूरत हो, तो क्रैक हो कोई रेल में, स्लीपर में कोई क्रैक हो, तो इनको ये चेक करते रहते हैं, मैनुअली जाके चेक करते हैं और फिर इसको ये उसको रिप्लेस करते हैं ज़रूरत हो या फिर उसको रिपेयर करते हैं, ठीक है। The way by which components of track are kept good condition, okay, जो ट्रैक के कंपोनेंट है उसको गुड कंडीशन में रखते हैं for safe and smooth traffic movement is called track maintenance, okay, जिससे कि हमारा ट्रेन का मूवमेंट स्मूथली हो और सेफली हो, तो वो सारी चीज़ें हमारी ट्रैक मेंटेनेंस के अंडर में आती हैं, ठीक है। ये या तो मैनुअली होता है, ठीक है, और या फिर मैकेनिकली भी ऑपरेटेड होता है, ठीक है। इंडिया में मोस्टली हमारा हैंड टूल और मैनुअल लेबर से ये होता है, ठीक है। जैसे कि डेवलपिंग कंट्री है उसमें ये सारा मैकेनिकली भी हो सकता है, ठीक है, पर इंडिया काफ़ी बड़ा देश है और इसमें ये मैनुअली करना ही ठीक रहेगा, मैकेनिकली ऑपरेटेड पूरा का पूरा हम इसमें नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं इसकी ज़रूरत क्यों होती है। Train carry heavy loads and high speed over the railway track which distribute the component part of a track such as ballast, sleepers, rail and other fixtures they require regular inspection. इसका क्या मतलब है, जब हैवी ट्रेन मूव करती है हाई स्पीड पे, ठीक है, तो वो अपने साथ वाइब्रेशन काफ़ी लेके आता है, तो उसकी वजह से जो वहाँ पे बैलास्ट होते हैं, स्लीपर्स होते हैं, रेल्स होते हैं और उसमें जो लगने वाले फिक्सर्स होते हैं जैसे फिश प्लेट, फिश बोल्ट वगैरह होते हैं, तो वो धीरे धीरे टाइम के अकॉर्डिंग वो लूज़ होते रहते हैं उस वाइब्रेशन की वजह से, ठीक है। तो इसीलिए उनका रेगुलर Inspection करना ज़रूरी होता है, उनको रेगुलरली टाइट किया जाता है, ऑयलिंग की जाती है ताकि वो अच्छे से काम कर सकें। Okay, freshly laid track require extra attention. Okay, जो ट्रैक अभी अभी नया लगाया गया हो, नया उसका कंस्ट्रक्शन किया गया हो, उसको ज़्यादा ध्यान दिया जाता है क्योंकि उसके नीचे जो मिट्टी है वो सेट होती है, ठीक है, धीरे धीरे वो कंप्रेस होती है लोड पड़ने से और वो थोड़ा थोड़ा सेटलमेंट करती है, तो इसकी वजह से ट्रैक का जो अलाइनमेंट है, जो उसका लेवल है, वो गड़बड़ा सकता है, तो उसकी वजह से उसका ध्यान अलग से रखा जाता है। जो कर्व्स होते हैं Railway के, वहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल एक्शन होता है। सेंट्रीफ्यूगल एक्शन क्या होता है आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता तो मैं बताता हूँ। जैसे कोई कर्व पोर्शन आता है और आप व्हीकल पे इस डायरेक्शन में चल रहे हैं, तो जब कर्व के आप पॉइंट पे आते हैं तो आपको आउटवर्ड साइड में एक फोर्स लगा हुआ महसूस करता है, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी इसकी तरफ झुक जाती है, ठीक है। अगर स्पीड आप कम ना करें तो आप स्किड कर सकते हैं, दूसरी तरफ पलट सकते हैं, ठीक है। इस फोर्स को बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ठीक है। तो इससे बचने के लिए कर्व पोर्शन पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जाता है और जो ट्रेन वहाँ पे पलटे ना, ठीक है, तो वो भी हमारा ट्रैक मेंटेनेंस में ही आता है, ठीक है। When the life of rail and sleeper etcetera is over, they are suppose to be replaced. जब रेल है उसकी भी कुछ लाइफ होती है, ठीक है, कुछ सालों बाद वो धीरे धीरे जंग खा के या फिर डेली जो ट्रेन के मूवमेंट से वो घिस जाती है, तो उसकी वजह से उसको रिप्लेस करना होता है। ऐसे ही स्लीपर की भी बात है, तो वो भी अपनी लाइफ के बाद कंप्लीट होने के बाद जब वो डैमेज हो जाती है तो उसको भी रिप्लेस करना होता है। तो ये भी हमारे मेंटेनेंस के अंदर ही आते हैं। और जैसे वेदरिंग एजेंसीज, वेदरिंग एजेंसी क्या होती है, ये आपकी बा-, जब बारिश होती है या फिर कई एरिया होता है वहाँ पे बर्फ़ ज़्यादा पड़ती है, कई एरिया वहाँ पे गर्मी ज़्यादा पड़ती है, तो उनकी वजह से जो ट्रैक कंपोनेंट पे इफेक्ट आता है तो उसको भी ध्यान में रखा जाता है, ठीक है। वो भी धीरे-धीरे इसको कमज़ोर करता रहता है, तो रेगुलरली मेंटेनेंस इसकी ज़रूरी होती है, ठीक है। तो ये थे कुछ ज़रूरतें जिससे हम ट्रैक मेंटेनेंस करते हैं। ओके, अब देखते हैं क्लासिफिकेशन। इसमें दो हमारी मेन क्लासिफिकेशन है, रूटीन मेंटेनेंस और पीरियोडिकली मेंटेनेंस, ठीक है। दूसरा है स्पेशल मेंटेनेंस। एक एक करके हम दोनों को देखेंगे। रूटीन मेंटेनेंस में दो टाइप के होते हैं। फर्स्ट तो होता है हमारा डेली मेंटेनेंस, ठीक है। छोटे छोटे काम होते हैं कई बार ट्रैक पे जो हमें डेली इंस्पेक्शन करना होता है, डेली उसको मेंटेन करके रखना होता है, ठीक है। फिर आता है पीरियोडिक मेंटेनेंस, जिसको हम डेली ना करें, वीकली या मंथली या फिर ईयरली हम उसको करते हैं, ठीक है। वो हमारा पीरियोडिक मेंटेनेंस में आता है। अब देखते हैं डेली मेंटेनेंस। डेली मेंटेनेंस में क्या आता है, ऑयलिंग ऑफ स्लाइड चेयर। जो स्लाइड चेयर होती है उस पर ऑयलिंग करनी होती है, ठीक है, पॉइंट्स एंड क्रॉसिंग पे। फिर है cleaning of flankway clearance. Flankway जो क्लियरेंस होता है उसमें अगर कुछ डल जाता है तो वो ऑब्स्ट्रक्शन पैदा करता है हमारे टंग रेल के, ठीक है, तो उसको भी साफ करना होता है। ये देखिए इसमें आप देख सकते हैं फिश प्लेट को ऑयलिंग की गई है और ये जो फिश बोल्ट है इसको ऑयलिंग करके अच्छे से टाइट किया जा रहा है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं इसमें ये इसका गेज चेक किया जा रहा है, ठीक है, प्रॉपर गेज इसका है या नहीं। गेज का मतलब जो आपको पता ही है, ब्रॉड गेज, नैरो गेज और मीटर गेज, ठीक है। तो उनको चेक किया जाता है, अगर ये प्रॉपर नहीं है तो ट्रेन इससे स्लिप कर सकती, गिर सकती है, ठीक है, अगर प्रॉपर गेज मेंटेन ना हो तो रेगुलरली इसको भी चेक किया जाता है, ठीक है। Tightening and loose of fish bolt and other fixes, जो भी लूज थिंग्स हैं वहाँ पे उनको टाइट किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आती हैं हमारे डेली मेंटेनेंस में। अब है पीरियोडिक मेंटेनेंस। पीरियोडिक मेंटेनेंस में जैसे मेंटेनेंस ऑफ Tunnels, ये देखिए ये है रेल टनल, इसके अंदर से ट्रेन मूव करती है। तो ट्रेन का जो ये टनल है इसमें अगर कोई डिफेक्ट है, कोई बारिश की वजह से लीकेज हो जाती है या कोई अदर इसमें कंस्ट्रक्शन की रिक्वायरमेंट है, मेंटेनेंस की, क्रैक्स वगैरह की रिप्लेसमेंट की ज़रूरत है, तो उसको किया जाता है एनुअल बेसिस पे, ठीक है। ज़रूरत हो तो हम उसके इमरजेंसी बेसिस पे भी कर सकते हैं, बट एनुअली इसको चेक किया जाता है, अगर कुछ ज़रूरत है तो उस पर किया जाता है। तो ऐसे ही ये आप देखिए Railway ब्रिज है, तो ब्रिज पे भी इसकी ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, उसको भी रूटीन जो होता है पीरियोडिकली उसका मेंटेन किया जाता है। जो पॉइंट्स एंड क्रॉसिंग है उसको चेक किया जाता है। प्रॉपर drainage, वहाँ पे पानी रुकना नहीं चाहिए ट्रैक के आसपास, तो उसको भी ध्यान दिया जाता है। ट्रैक का अलाइनमेंट है वो चेक किया जाता है अच्छे से। ये देखिए इसमें फिगर में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पॉइंट्स है उसको चेक किया जा रहा है, ये प्रॉपर जो अलाइनमेंट है उसकी है या नहीं, ठीक है। ऐसे ही जो गेज है वो चेक किया जा रहा है। इस फिगर में आप देख सकते हैं गेज की जो डिस्टेंस है वो चेक की जा रही है। जो सरफेस रेल है उसको भी चेक किया जाता है कि वो ज़्यादा घिस गया ना हो, ठीक है। जो रेल का सरफेस है अगर ज़्यादा घिस जाता है ट्रेन के मूवमेंट से तो उसको भी रिप्लेस करना पड़ता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आती हैं हमारी पीरियोडिक मेंटेनेंस के अंदर। अब देखते हैं स्पेशल मेंटेनेंस। स्पेशल मेंटेनेंस में क्या होता है? Replacement of worn out rails. तो जो भी रेल टूट जाती है या घिस जाती है तो उसको हटाया जाता है। तो इस फिगर में आप देखिए यहाँ पे ये रेल टूट चुकी है तो इसको रिप्लेस किया जा रहा है। और फिर है replacement of worn out sleepers. तो आप इस फिगर में देख सकते हैं जो स्लीपर्स को रिप्लेस किया जा रहा है, ये लकड़ी का स्लीपर है यहाँ पे और यहाँ पे अब कंक्रीट का स्लीपर लगाया जाएगा, ठीक है। Replacement of worn out fixtures and fastenings. तो जो भी फिक्सर और फास्टनिंग्स इसमें टूट चुकी है, वेयर टीयर हो चुका है उस पर, तो उसको भी रिप्लेस किया जाता है, ठीक है। Replacement of defective components specially at points and crossing. Points and crossing में जो भी कंपोनेंट डिफेक्टिव हो तो उसको रिप्लेस किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आती है हमारी स्पेशल मेंटेनेंस के अंदर, ठीक है। अब देखते हैं maintenance of track component. Track के कंपोनेंट क्या होते हैं? सबसे पहले तो हमारा होता है रेल, ओके, उसके बाद स्लीपर्स और फिटिंग्स, ठीक है। रेल, स्लीपर्स और फिटिंग्स। रेल का हम मेंटेनेंस कैसे करते हैं? Oiling and cleaning of sliding switches at points and crossing. तो पॉइंट्स एंड क्रॉसिंग के आसपास जितना भी जो हमारे मेन मेन कंपोनेंट्स होते हैं उन सबको ऑयलिंग करना हो, उस पर अगर कोई स्लाइड करने में प्रॉब्लम आ रही हो तो उसके बीच में फ्लैंक वे को क्लियर करना होता है। जो आपका विंग रेल है या चेक रेल है उनके बीच में भी अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, कोई पत्थर या कोई गार्बेज वगैरह है तो उसको भी क्लियर करना होता है, ठीक है। ये देखिए ऑयल ऑफ फिश प्लेट, जो फिश प्लेट वगैरह है उस पर भी ऑयल ऑयलिंग करनी है, देख सकते हैं आप ऑयलिंग की जाती है इनको। इससे क्या होता है, जो टेम्परेचर वेरिएंस होता है उसका इस पर कम इफेक्ट पड़ता है। टेम्परेचर वेरी करता है, ज़्यादा गर्मी होती है, ज़्यादा ठंडक होती है, तो जो हमारा कंपोनेंट है वो फैलता और सिकुड़ता है टेम्परेचर की वजह से, जिससे उसमें क्रैक आ जाते हैं। तो उस पर ऑयलिंग करके रखें तो हम उसको बचा सकते हैं, ठीक है। ये देखिए बीच में जो आप देख रहे हैं जॉइंट है रेल का, तो ये रेल का जॉइंट और ये है फिश प्लेट, ठीक है।
अब देखते हैं if rails is found to be cracked, अगर क्रैक, ये आप देख सकते हैं क्रैक है और टूटी हो तो उसके नीचे तुरंत बिल्कुल इमीडिएट एक्शन पे ये काम होना चाहिए, तुरंत उसके नीचे एक स्लीपर को लगाया जाता है। इसके नीचे देखिए आप स्लीपर नहीं है बट इसके नीचे स्लीपर लगाया जाएगा ये अगर ये टूटी हुई है, ठीक है। अगर ये और ज़्यादा इस पर टाइम लगेगा तो उस पर अगर ट्रेन मूव कर जाएगी तो वो गिर सकती है, बट टेम्परेरी हम इसको मूवमेंट अलाउ कर सकते हैं इसके नीचे स्लीपर को लगा के, ठीक है। और ज़्यादा डैमेज है तो उसको हमने रिप्लेस करना ही होता है, ठीक है। If the rails are subjective to corrosion, अगर रेल पे जंग लग जाए, कोरोजन का मतलब जंग होता है, ठीक है, तो उसको हम, ये आप देख सकते हैं ये है पोर्शन रेल का टॉप पोर्शन, टॉप पोर्शन को छोड़ के बाकी सारी तरफ ये इसका फुट है और ये इसका फ्लैंज है, इसके अंदर वेब है, सॉरी वेब, और इसके फुट पे चारों तरफ इसके ऑयलिंग की जाती है, ठीक है। टॉप पोर्शन को छोड़ दिया जाता है जंग से बचने के लिए, ठीक है। If excessive wear is detected on curve in the inner rail और the check rail, the inner check rail should be replaced, ठीक है। अगर कर्व पोर्शन पे ज़्यादा डैमेज मिलता है जो चेक रेल पे है तो उसको रिप्लेस किया जाता है, ठीक है। तो आपको ये समझ आया होगा। अगर चेक रेल, विंग रेल, आपको ये इनके बारे में जानना है तो मेरी प्रीवियस वीडियो देखिए, उसमें track components के बारे में, Railway क्रॉसिंग के बारे में मैंने अच्छे से डिटेल में वीडियो बनाई है, तो वो आप देख सकते हैं। अब है स्लीपर्स। स्लीपर्स को भी चेंज किया जाता है। अगर एक स्लीपर को रिप्लेस किया जाए, जैसे इस फिगर में आप देख सकते हैं एक स्लीपर को यहाँ पे चेंज किया जा रहा है, तो उसको बोला जाता है स्पॉट रिन्यूअल, ठीक है। उस स्पॉट पे, एक ही स्पॉट पे जो रिन्यू किया जाता है, वन डैमेज स्लीपर, ठीक है, जिसमें एक स्लीपर को चेंज किया जाता है। बट जब पूरे एक नंबर ऑफ स्लीपर्स को रिप्लेस किया जाता है, कोई ट्रैक काफ़ी पुराना हो चुका है, उसको अगर रिप्लेस करना है तो उसको बोलते हैं थ्रू रिन्यूअल, ओके। तो ये है through renewal when a number of damage sleepers are changed, ठीक है। जब काफ़ी सारे स्लीपर्स को चेंज करना हो तो through sleeper, sorry through renewal, और जब एक स्लीपर को चेंज करना हो तो स्पॉट रिन्यूअल, ठीक है। अब है Rail Inspection. तो रेल जिस मटेरियल की बनी होती है उसका कंपोजिशन, ठीक है, उसमें अगर कोई डिफेक्ट हो, रेल बनने के बाद उसमें कोई डिफेक्ट हो, इनर मटेरियल का डिफेक्ट हो, तो उसको चेक किया जाता है अल्ट्रासोनिक रेल फ्लो डिटेक्शन से। ये आप इक्विपमेंट देख सकते हैं, इसमें साउंड वेव को रेल के अंदर फ्लो किया जाता है। ये देखिए, ये होती है आपकी रेल, ठीक है, तो इसके अंदर से साउंड वेव को पास किया जाता है। ठीक है, और बीच में कोई भी अगर होल है जो कि हम बाहर से अंदर नहीं देख सकते तो उसको ही डिटेक्ट कर लेता है। अगर अंदर कोई क्रैक है तो उसको भी ये डिटेक्ट कर लेता है। ठीक है, तो Rail Inspection को हम चेक करते हैं अल्ट्रासोनिक रेल फ्लो डिटेक्शन से। ठीक है, फिर है maintenance of drainage. अब ये है एक ट्रैक, ओके, यहाँ पे ट्रेन मूव करेगी और उसके साइड में drainage होती है, साइड ड्रेन्स होती है। ठीक है, ताकि जो भी हमारा ये स्ट्रॉम वाटर है वो हमारे साइड ड्रेन्स में इकट्ठा हो और यहाँ से डिस्पोज हो जाए। ठीक है, बट कई बार क्या होता है, काफ़ी जब टाइम हो जाता है इस पर अगर रेगुलर maintenance ना हो तो यहाँ पे घास फूस ज़्यादा उग जाती हैं। ठीक है, जिनको बोलते हैं खरपतवार। ठीक है, तो वो होते हैं वीड्स और ग्रासेस, इंग्लिश में उसको बोलते हैं वीड्स और ग्रासेस, वो यहाँ पे आ जाते हैं। अगर वो यहाँ पे आ जाए तो ये क्या हो जाएगा, ट्रैक ये हमारे बिल्कुल जाम हो जाएंगे, क्लॉग हो जाएंगे, पानी को निकलने का रास्ता नहीं मिलेगा और पानी हमारा ट्रैक पे आ जाएगा, जैसा कि आप इस फिगर में देख रहे हैं, ट्रैक पे पानी आ जाता है, ये देखिए, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं। ठीक है, ट्रैक के लिए काफ़ी खतरनाक साबित होती हैं ये चीज़ें। तो हमें जो भी ग्रास है, जो भी वीड्स है वहाँ पे, उसको वहाँ से हटाना होता है। ठीक है, ये भी maintenance के अंदर आती है। Side drains should be clean, जो हमारी साइड ड्रेन है वो बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए, टाइम टू टाइम उसको हटाना, उसको साफ़ करना होता है। जो भी उसमें सिल्ट, जो भी उसमें गार्बेज, मिट्टी वगैरह होती है उसको टाइम टू टाइम हटाना होता है। ठीक है, if the track section is in cutting और there is appreciable cross slope, catch water drain should be provided on either और on the higher side of the case में भी। ठीक है, अगर ये हमारा देखिए, ये एक पहाड़ी एरिया पे अगर ट्रेन ये हमारी मूव करती है, ये हमारी ट्रेन है और ये एक साइड में पहाड़ है, दूसरी साइड में हमारी ये डाउनवर्ड स्लोप है, इस साइड में बारिश आती है तो यहाँ पे कैच वाटर ड्रेन को हमें कंस्ट्रक्शन करना होता है ताकि सारा पानी एक साथ यहाँ पे ना आए, हमारे ट्रैक के ऊपर ना आए, तो इसको बोलते हैं कैच वाटर ड्रेन। ओके, इसके बारे में डिटेल में हमने हाईवे इंजीनियरिंग में बताया है, तो वहाँ पे आप उसकी प्लेलिस्ट में जाके इसके बारे में देख सकते हैं, catch water drain, side drains, इनके बारे में। थोड़ा सा क्लियर करते हैं और अब आगे चलते हैं।
ये देखिए, अगर पानी वहाँ पे इकट्ठा हो जाता है तो क्या होगा, धीरे धीरे वो पानी उसके नीचे जो मिट्टी है उसकी बियरिंग कैपेसिटी, उसकी सहन शक्ति को कमज़ोर कर लेता है। ठीक है, तो जिससे वो कमज़ोर होगी उसकी बियरिंग कैपेसिटी और वो नीचे सेटल करना स्टार्ट कर देती है मिट्टी। ठीक है, मिट्टी नीचे सेटल करेगी तो ये आप देख सकते हैं इसके नीचे जितना भी हमने ब्लास्ट को लगाया था, जो हमारी फाउंडेशन थी इसके नीचे, वो टूट चुकी है और सारे ब्लास्ट नीचे फैल चुके हैं और हमारा ट्रैक डैमेज हो गया है, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये इसका इफेक्ट होता है। अगर साइड ड्रेन्स को, जो हमारी drainage है सिस्टम है, उसको अगर क्लियर ना रखो, वहाँ पे पानी इकट्ठा होता हो तो हमारी ये कंडीशन हो सकती है। ठीक है, अगर ऐसा ना हो तो हम जो और एक अल्टरनेट है इसका, इसके नीचे होती है, ये देखिए जो फाउंडेशन है, फाउंडेशन के नीचे सब सरफेस drainage का निर्माण किया जाता है, जिससे एक तरफ से पानी दूसरी तरफ भेजा जा सकता है। बीच बीच में ये पाइप्स लगाई जाती हैं और पाइप के थ्रू पानी को ट्रांसफ़र किया जाता है। ठीक है, the ballast should be clear to ensure the dust formation due to the pounding of wheels load does not give rise of grow of weeds. ठीक है, जो ब्लास्ट है उनको भी रेगुलरली चेक किया जाता है, उनको भी रेगुलरली हम साफ़ करते हैं ताकि वहाँ पे कोई भी घास फूस ना उगे। ठीक है, तो ये था हमारा maintenance of drainage. अब देखते हैं maintenance and boxing of ballast. ये देखिए दो फिगर है इसमें, एक ये है और एक ये। एक डिफरेंस इसमें बताइए क्या है। आपने गेस किया होगा, आपने देखा होगा कि एक फिगर में, इसमें तो आपने देखा होगा कि जो, जो भी हमारे स्लीपर्स हैं वो चारों तरफ से जो हमारे ब्लास्ट हैं उन चारों तरफ से घिरे हुए हैं, अच्छे से पैक हैं। बट इसमें ये नहीं है बिल्कुल भी, ब्लास्ट बिल्कुल नीचे रखे हुए हैं, इनके अंदर भी नहीं है और साइड में भी बिल्कुल पैक नहीं है। तो ये जो कमी है ये इनिशियल स्टेज की बताई गई। अभी इसका निर्माण किया जा रहा है, इस ट्रैक का निर्माण किया जा रहा है। अब सेकंड स्टेप क्या होगा, इसके अंदर ऊपर से ब्लास्ट को डाला जाएगा ताकि ये अच्छे से चारों तरफ से स्लीपर्स को, रेल को कवर कर ले ब्लास्ट। ठीक है, तो ये होता है हमारा आइडियल कंडीशन। अब इसमें क्या फ़र्क होता है, कुछ टाइम बीत जाए, कुछ साल अगर बीत जाए तो हमारा ट्रैक जो है वो ऐसा हो जाता है, ऐसा ट्रैक हमारा हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ से ब्लास्ट है वो इधर उधर चले जाते हैं, जो वाइब्रेशन होगा उसकी वजह से भी, या फिर कई बार कोई चोरी भी कर ले जाता है इन ब्लास्ट को, पत्थरों को यहाँ से हटा देता है। ठीक है, वेदरिंग एजेंसी, उनकी वजह से भी ये घिसते रहते हैं, टूटते रहते हैं, तो ये बीच में खाली जगह हो जाती है। हमारे जो स्लीपर्स हैं वो बीच में एम्प्टी हो जाते हैं, खाली हो जाते हैं। बट हमें रखना कैसा है, ऐसा रखना है। तो इसी को बोलते हैं हम Boxing of ballast, ठीक है। तो इनको ब्लास्ट को अच्छे से चारों तरफ से बॉक्स बना के इसको रखा जाता है, इसको बॉक्सिंग बोलते हैं, ठीक है। अब देखते हैं क्या होता है। The quantity of ballast should be sufficient to function properly. उसके आसपास जो ब्लास्ट की क्वांटिटी है वो सफिशिएंट होनी चाहिए ताकि वो अपना काम पूरा कर सके। उसका काम क्या होता है, ब्लास्ट जब चारों तरफ लगाए जाते हैं स्लीपर को, वो अच्छे से होल्ड करके रखते हैं, और स्लीपर जब अच्छे से होल्ड होता है तो वो रेल को अच्छे से पकड़ के रखते हैं, अच्छे से एंकर करके रखते हैं, जिससे कि हमारा ट्रैक जो है वो अच्छे से एक अलाइनमेंट में रहता है, ठीक है, वो डिस्टर्ब नहीं होता, ठीक है। It should be placed properly, उसको अच्छे से प्लेस किया जाता है। This is done by the boxing. और जो ब्लास्ट है उसको अच्छे से फैलाना, अच्छे से अपनी जगह पे लगाना, उसी को बॉक्सिंग बोला जाता है, ठीक है। एक बॉक्स की तरह हमने उसको अच्छे से लगा के रखा, तो ये उसका काम था। वो चारों तरफ से उसको अच्छे से पैक करके रखता है। It consist of filling of spaces between the rail and at the same time forming the shoulder at each end of the sleepers, ठीक है। इससे क्या होता है, जो फिलिंग है चारों तरफ से वो ब्लास्ट कंप्लीट कर देता है, जो भी खाली स्पेस है उसको वो अच्छे से भर देता है और एक तरह से सपोर्ट प्रोवाइड करता है स्लीपर को। The top surface is dressed up and ballast layer is brought up to the required profile, ठीक है। जो रिक्वायर्ड प्रोफाइल है यानी कि जो स्लीपर का टॉप सरफेस है वहाँ तक इसको लेके आया जाता है ब्लास्ट के लेवल को, ठीक है। The scattered ballast must be collected and used at other places और necessarily be stacked at suitable place along the track, okay. अगर वहाँ पे ज़्यादा ब्लास्ट आ जाता है कई बार तो उसको हटा के और साइड में हम Railway Track के साइड में ही उसको स्टैक करके रख देते हैं, ठीक है। अगर कहीं पे ज़रूरत है तो उसको हम वहाँ से उठा के वहाँ पे लगा देते हैं। The proper maintenance and boxing of ballast must be made sure as it is neat ballast section and result in smooth riding over the track, okay. तो बॉक्सिंग की जाती है वो अच्छे से की जाती है, सफाई के साथ की जाती है। अगर वहाँ पे घास फूस भी उग रही हो तो उसको भी वहाँ से हटा दिया जाता है, ठीक है, ताकि वो वहाँ पे रुकावट पैदा ना करे बिल्कुल भी, ठीक है। तो ये था Boxing of ballast, ठीक है। चारों तरफ ब्लास्ट का अच्छे से लगा देना, उसको अच्छे से प्लेस कर देना, जितने भी एम्प्टी स्पेस है उसको भर देना ताकि वो अच्छे से स्लीपर को बना के रखे, उसकी अपनी पोजीशन पे बना के रखे, उसको सपोर्ट करे, ठीक है। तो ये काम था हमारा Boxing of ballast को, इसको भी मेंटेन करना ज़रूरी होता है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you for watching, have a good day, जय हिंद।